आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि इनमें से क्या इनकम्प्लीट डोमिनेंस में हमें देखने को मिलेगा। सबसे पहले इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या होता है इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। जब भी हम INHERITANCE की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने जो नाम आता है वो होता है ग्रेगर मेंडल का, क्योंकि इन्होंने ही पी प्लांट्स की, पाइसम सटाइवम के प्लांट्स की कई सारी जनरेशन्स रेज करके उनके ऊपर डेटा कलेक्ट करके लॉज ऑफ INHERITANCE हमको दिए थे, जो आज भी हमारे काम में आते हैं। और ये लॉज क्या थे? अगर हम एक सिंगल ट्रेट की INHERITANCE की बात करें तो मेंडल के अनुसार इसमें जो सबसे पहला लॉ हमारे सामने आता है वो होता है लॉ ऑफ डोमिनेंस। अब लॉ ऑफ डोमिनेंस का मतलब क्या है ये हम समझ लेते हैं। इसके अनुसार कोई भी कैरेक्टर या कोई भी ट्रेट अगर कोई ऑर्गेनिज्म डिस्प्ले कर रहा है, एग्जिबिट कर रहा है, तो ये ट्रेट किसी ना किसी फैक्टर के कंट्रोल के अंडर होता है। इन्हीं फैक्टर्स को आज हम जीन्स के नाम से जानते हैं, लेकिन क्योंकि उस समय पर क्रोमोसोम्स के जेनेटिक्स के बारे में इन्हें ज़्यादा नॉलेज नहीं थी मेंडल को, तो ये उनको फैक्टर्स बोलते थे। तो इनके अनुसार पेयर्ड फैक्टर्स हर ट्रेट को कंट्रोल करते हैं। पेयर्ड से इनका क्या कहने का मतलब है कि हर जीन के स्लाइटली डिफरेंट फॉर्म्स ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट हो सकते हैं, जिन्हें आज हम एलील बोलते हैं। और ये एलील कैसे हो सकते हैं? या तो ये डोमिनेंट होगा, यानी जो हमेशा ही खुद को एक्सप्रेस करेगा, या दूसरे टाइप का जो है वो होता है रिसेसिव, जो कि डोमिनेंट के प्रेजेंस में खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, सप्रेस हो जाएगा। तो ऐसे में अगर हम बात करें, सपोज फ्लावर कलर की बात करते हैं हम, तो किसी प्लांट में फ्लावर कलर हम देख रहे हैं, सपोज दो कलर होते हैं यहाँ पे, एक जो डोमिनेंट फिनोटाइप है वो है रेड कलर का, कैपिटल आर से इसकी एलील को हम डिनोट करेंगे, और जो रिसेसिव वाला है उसमें वाइट कलर का फ्लावर हमको मिलेगा, तो यहाँ पर स्मॉल are से डिनोट करते हैं इस एलील को। तो मेंडल के लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार यहाँ पर तीन तरह की कंडीशन बन सकती है, या तो होमोजाइगस डोमिनेंट, जिसके इसमें फिनोटाइप उसका डोमिनेंट हो जाएगा, या होमोजाइगस रिसेसिव, जिसके इसमें फिनोटाइप उसका रिसेसिव हो जाएगा। और तीसरे टाइप की कंडीशन क्या हो सकती है कि ये एक हेट्रोजाइगोट हो, यानी एक इसके पास डोमिनेंट और एक रिसेसिव एलील हो, इस तरह की हेट्रोजाइगस कंडीशन हो। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार इस हेट्रोजाइगस कंडीशन में हमें डोमिनेंट फिनोटाइप ही देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कैपिटल आर जो है वो डोमिनेंट एलील है और रिसेसिव वाली को वो एक्सप्रेस नहीं होने देगी, तो कलर यहाँ पे वाइट नहीं रेड हो जाएगा। मगर यहाँ पर क्वेश्चन में हम बात कर रहे हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस की, यानी ये दोनों एलील्स जो हमारे पास में है इनमें से डोमिनेंट वाली यानी कैपिटल आर वाली पूरी तरह से हमारे स्मॉल are को सप्रेस नहीं कर पा रही, पूरी तरह से उसको डोमिनेट नहीं कर पा रही है। तो ऐसे केस में हम क्या देखते हैं, फ्लावर कलर का ही हमारे पास एग्जाम्पल होता है एंटीराइनम की स्पीशीज में।
हमें देखने को मिलता है कि एंटीराइनम या कॉमनली जिसको स्नैपड्रैगन बोलते हैं, इसमें इसी तरह के रिस्पेक्टिवली रेड और वाइट डोमिनेंट और रिसेसिव फिनोटाइप्स होते हैं। लेकिन देखने वाली बात यह है कि हेट्रोजाइगस कंडीशन में ये लॉ ऑफ डोमिनेंस के अनुसार नहीं चलता, क्योंकि यहाँ पर कैपिटल आर स्मॉल आर को पूरी तरह से नहीं दबा पाता है, और इसीलिए हमको हेट्रोजाइगोट्स में एक तीसरे टाइप का फ्लावर कलर देखने को मिलता है, जो ना तो रेड है ना वाइट है, इन दोनों के बीच में एक इंटरमीडिएट है, क्योंकि सिर्फ कैपिटल आर नहीं स्मॉल आर भी यहाँ पर कुछ हद तक खुद को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, पूरी तरह से सप्रेस नहीं हुआ है, इसीलिए इसलिए इनकम्प्लीट डोमिनेंस कह रहे हैं, पूरी तरह से डोमिनेंस नहीं है एक का दूसरे के ऊपर। और यहाँ पर एज ए रिजल्ट हमको तीसरे टाइप का फिनोटाइप मिलता है, पिंक कलर के फ्लावर्स नजर आते हैं। तो हमें यहाँ पर इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में ही बोल रहे हैं। तो देखते हैं क्या क्या स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। पहले कह रहे हैं कि एफ वन जनरेशन में डोमिनेंट ट्रेट पूरी तरह से एक्सप्रेस होगा। अब अगर हम दो प्योर लाइंस के बीच में आपस में क्रॉस कराते हैं, एक हमारा ये ये वाला पेरेंट और एक हमारा रिसेसिव होमोजाइगस पेरेंट, तो ऑब्वियसली हमारी जो एफ वन जनरेशन होगी उसमें हेट्रोजाइगोट्स मिलेंगे हमको, पहली जो जनरेशन आएगी। और यहाँ पर अगर ये कंप्लीट डोमिनेंस होती तो तो हमारा डोमिनेंट फिनोटाइप यानी रेड कलर का फ्लावर हमको नजर आ जाता, लेकिन क्योंकि इनकम्प्लीट डोमिनेंस है तो एफ वन जनरेशन में हम पिंक कलर के सारे के सारे फ्लावर्स देखेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है कि डोमिनेंट ट्रेट नजर आएगा, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर इंटरमीडिएट वाला ट्रेट हमको नजर आता है। क्यों? क्योंकि एफ वन जनरेशन में जो भी बनेंगे सारे के सारे हेट्रोजाइगोट होंगे। इसके बाद में दूसरा लिखा है कि फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो अलग होते हैं, तो अगेन ये बात यहाँ पे करेक्ट नहीं है। हम अगर नॉर्मल अपने कंप्लीट डोमिनेंस के केस में इस तरह का क्रॉस करते हैं तो हमारे फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो अलग होते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास जीनोटाइप तीन तरह के आते हैं। ये तीनों जीनोटाइप हमारे पास किस रेशियो में आते हैं? हमारी एफ टू जनरेशन की अगर हम बात करें one is to two is to one में। लेकिन अगर हम फिनोटाइप नहीं जीनोटाइप को देखें तो जीनोटाइप हमारे पास केवल दो ही होते हैं यहाँ पर कंप्लीट डोमिनेंस के केस में, रेड और वाइट, जो कि हमारे पास थ्री इज टू वन के रेशियो में आ जाते हैं। तो यहाँ पर जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो कंप्लीट डोमिनेंस के केस में अलग अलग होता है, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि one is to two is to one ratio हमको जीनोटाइप का भी मिल रहा था और फिनोटाइप भी यहाँ पर दो तरह के नहीं बल्कि तीन तरह के हैं, red is to pink is to white colour का हमको यहाँ पर one is to one is to one का रेशियो मिल जाता है। तो फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो दोनों यहाँ पर हमारे सेम हो जाते हैं, डिफरेंट नहीं है। फिर लिखा हुआ है कि पूरा डोमिनेंट ट्रेट एक्सप्रेस करने के लिए दो डोमिनेंट एलील्स की ज़रूरत पड़ती है। ये बात यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाती है। लॉ ऑफ डोमिनेंस में तो अगर एक डोमिनेंट एलील भी है तो वो पूरा का पूरा डोमिनेंट ट्रेट एक्सप्रेस कर देगी, जो हमारी रिसेसिव वाली एलील है उसको दबा देगी। लेकिन इनकम्प्लीट डोमिनेंस में ऐसा नहीं कर पाती, क्योंकि हेट्रोजाइगोट में इंटरमीडिएट ट्रेट एग्जिबिट हो जाता है। तो दोनों की दोनों जब कैपिटल होंगे आर, तभी हम रेड कलर देख पाएंगे। ये हमारा करेक्ट बात है इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में। और यहाँ पर लास्ट में लिखा हुआ है कि एफ वन के इंडिविजुअल्स में दोनों पेरेंट्स के इक्वल ट्रेट्स होते हैं, तो अगेन ये बात गलत हो गई। दोनों के बराबर ट्रेट नहीं, बल्कि दोनों से हटके कोई तीसरा डिफरेंट ट्रेट इनमें होता है, जैसा कि हमने यहाँ पर एंटेराइनम या स्नैपड्रैगन के केस में फ्लावर कलर के एग्जाम्पल लेके डिस्कस किया था। यहाँ पर एफ वन जनरेशन में हमारे पास ना रेड ना वाइट, हमारे पास पिंक कलर के फ्लावर्स आ रहे थे। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में इसी तरह की कंडीशन देखते हैं कि हेट्रोजाइगोट इंटरमीडिएट ट्रेट डिस्प्ले करता है जो दोनों में से किसी भी पेरेंट में नहीं था। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है हमारा, बाकी तीनों स्टेटमेंट्स गलत है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।